टीकमगर कलेक्टर कर्याले के सभाकक्ष में केंद्री सामाजिक ने अवामादिगारता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने टीकमगर जिले के उद्योग पतियों के साथ बैठक की केंद्री मंत्री ने क्षेत्र के उद्योग पतियों से आगामी 27 सितंबर को सागर में होने वाली इन्वेस्टर मीट की तैयारी पर चर्चा कर उनसे वर्तमान में चलने वाले उद्योगों के बारे में बात की साथ ही भवेशी में ठीकमगर जिले में नई उद्योग खोल कर लोगों को रोजगार देने पर चर्चा भी की गई बैटक में उद्योग पतियों द्वारा वर्तमान में उद्योग चलाने में आ रही समस्याओं को जिले में चार नए उद्योग खोल कर रोजगार के अबसर प्रदान करने को लेकर बैटक में समीक्षा की गई और सागर में होने वाली इंवेस्टर मीट को लेकर जिले के उद्योगों का रोड मैप तयार किया गया जो मुखे मंतरी के समक्ष इंवेस्टर मीट में रखा जाएगा इससे बड़े उद्योग पती टीकमगड में नई इंडस्टरी खोल कर स्थानी लोगों को रोजगार उपलब्ड करा सकेंगे केंद्री मंतरी ने कहा कि बुंदेल खंड के जिलों में छोटे छोटे उद्यों खोल कर क्षित्र में रोजगार के अवसर प्रदान किये जा रह सकते हैं इससे वहां स्थानी लेवल पर होने वाली फसलें और उद्यानी की फसलों के साथ-साथ मूल समवर्धन कर बाहर बेच कर लाप कमाया जा सकेगा जिससे बुंदेल खंड के लोगों को घर बैठे रोजगार मिल सके और जिले का पलायन रुखेगा उद्यूग को स्थाबित करना शायते हैं उद्यूग बाक अधिकारी करेक्टर्म हो जाएं कि उपस्तिदी में हमारे टीकम और जिले के प्रमकर उद्यूग पतियों के साथ में ब्रत बैठन का उजिन किया गया जिलों में छोड़े-छोड़े उद्यूग लगा कर एक और अधिक दर्शी से शर्षक्त बनाए जाए महीं रोजगारगी के शम्हावनों को भी इनके मातिम से आगे बढ़ाए जाए यह बहुत अच्छा सराइनी एक अदम मुकमंती जी को गारा उखाये जा रहा है कि पूरे प्रदेश में हर जिले के अपना अपनी कुछ नम कुछ कुछ अपना प्रोड़क्ट होता है कुछ विशिस उत्पादन होता है वहां की उन चीजों को लेकर आने वाले समय में जिलों में उद्योग बढ़ाई जाएंगे जिसमें उद्यों के साथ साथ समन्दिच चेत्रों में रोजगार भी बड़ी मात्ता में लोग को अख्शा टीकमगड में उद्योग बिक्सित हो पुराने उद्योगों को क्या समस्या है उसके लिए पेठा कायुजित की गई थी हम लोगों ने सुझाव दिये हैं टीकमगड में फोल लेंड कनेक्टिविटी होना चाहिए टीकमगड की जो बिद्धुत है सपलाई है उसको निरबा करके और सारी जो चीजे हैं छोटी चोटी चीजे हैं उनको ठीक करके हमारे यहां किसी प्रसंसका उद्योग लगेंगे छोटी चोटी चीजों को सुधार करके हम बड़े लग्ट तक पहुंच सकते हैं जैसे कि आपने खबर देखी टीकमगड में 27 सितंबर को इन्वेस्टर मीट होने वाली है और इस बारे में केंद्री मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने चर्चा की है हम जानते हैं अपने संबादाता सुधीर जैन से सुधीर टीकमगड में जो चर्चा हुई केंद्री मंत्री के साथ उस बारे में आप विस्तार से बताईए तीकमगड में जो उद्ध्यों केंद्री मंत्री ने बैठक ली जो 17 सितंबर को सागर में इन्वेस्टर मीट होने वाली है उसकी तैयारियों को लेकर टीकमगड कले बल्ला है उनमें क्या समस्ताइए और इनमें क्या सुधार करें रोजगार की अफसर कैसे नए और तयार किये जाए इससे थानी भोषगार मिल सके इसके लिए चर्चा की तासमें ने ये भी कहा JOSH कि जो तीकमड जिले में चार्द नए उद्ध्यों केंद्री को लेए जा रह सब्सक्राइब निकलता है तो इसे जो यहां बाहर जाता है उनके प्रोडक्त यहीं बना के और इनको फिर बाहर सप्लाइब किया जाए तो इस्तानी लोगों के रोजवार भी बढ़ेगा जी और चोट चोटे उद्यों खोल के लोकल लोगों काजी मिलेगा जी आप किस से से जो पलायन होता है जी जी उसको सुधारने के लिए उद्योग दंदों को इस्थानी लेबल पर कोलना पड़ेगा जी इसकी तयारी को लेकर यह सागर में होने वाली इनमस्ट मीट है बहुत कारकर साबित होगी और जो बाहर से जो द्योग इनस्टिर आएंगे तो निश् कि लोगों को रोजगार मिलेगा और नए अफसर खुलेंगे जी जी बहुत बहुत धन्यवाद सुधीर जी ऐसा माना जा रहा है बुंदेल खड़ में लोगों को रोजगार भी बढ़ेगा और साथी साथ वहां से होने वाला पलायन भी रुकेगा बढ़ते हैं अगली खब कर खड़ते हैं